तो दोस्तो जैसा कि आप जानते हैं कि Big Boss OTT 3 का जो है दोस्तो शुरू हो चुका है Premier वे मियर, Contestants अब आ चुके है, Confirmation भी हो चुका है जो भी आने देखा था, यहाँ पर दोस्तो अभी Wildcard में आने के Chances है Maxton और Angeley Aurora ये दोनों के, और यहाँ पर अब हम बात करते हैं, घर मे जो एजेंट है दोस्तो एजेंट बनाया गया है दोस्तो यहाँ पर घर में तो सना सुल्तान जो है उनको एजेंट बनाया गया है हम सब को पता है मालूम है लेकिन दोस्तो यहाँ पर सना सुल्तान को पकरना इजी नहीं होगा दोस्तो क्योंकि सना सुल्तान जो है बहुत स्मा माटलर किये आप उसका नाम कोई लेई नहीं रहा है दोस्तों एजेंट में से कौन होगा जब सबको पुझा जा रहा है कौन एजेंट है कौन एजेंट है तो उसका नाम कोई नहीं ले रहा है सब मतलब नेजी का नाम ले रहा है लेकिन दोस्तों नेजी ऐसा नहीं है दोस्तो और नेजी जो भाया है हमारे फिनाले तक जाने वाले आही है नेजी, कटारिया, साई केतन ये लोग एंडिंग तक जाने वाले मुझे लग रहे हैं और आउट जो जल्दी होने वाले हैं निकलने वाले हैं मुझे लग रहा है ये मुनीशा जो खत्वानी है ये और ये दीपक दिपक चौरास को वह ओप एंट्रेस्टेंगं क्यारेक्ट्र एक डूस्तों लेकिन उनको ज्ञादा मैं फूटेज में नहीं देँग रहा हूँ क्यामरा में ज़यातर हम अर्मान मलिक को है एक इन्टेस्टेंगं क्यारेक्टर होगा दोस्तों यह जो साथ आया है रहा लग पकर enfantsälास है छोड़ा ऑन ठेसेगे दूपर अपने अपने बीवी ऐसाथ आया है यह कहीं है मैं मांनता हूं कुछ सैक्द देशे नहीं है फ़िसा है हैं अब पैसा अगर हो तो अपना आपके पास तो बीवी रखिए जितना मर जी मेरे पास नहीं है तो मैं शादी नहीं करूंगा तो अर्मान मलिक के गेम जो अभी भी हो साइलेंटली खेल रहा है अभी तक नहीं आ रहा है अभी तो एक हफ्ता भी नहीं हुआ दोस्तो अभी इन लोगो फोन दिया गया है और फोन में सिर्फ अभी ये लोग मेसेजिस देख सकते हैं रिप्लाई नहीं देख सकते मतलब सिर्फ रीड कर सकते हैं रिप्लाई नहीं कर सुल्टान को किसी ने पकल लिया दोस्तों तो अगला एजेंट वही होगा स्पाई और सना सुल्टान को पकड़ने के लिए दोस्तों सब बहुत शाती रोना परेगा अभी दोस्तों लाइफ इड चल रहा है यहाँ पर मैं देख रहा हूं सना मकबूल और अर्मान मलिक बात कर रहे हैं अर्मान मलिक बहुत ही गेम को अलग तरीके से खेलने वाले दोस्तों बिगबॉस 17 से अच्छे कंटेस्टन लाया है इस बार जो इस बहुत बिग्वीज मत करें तब के होटपे कुट्वे काट लेंगे यहाँ पर जो पॉल्लो मी दास है इनका कानभे ये इनकी क्लर कॉम्पलेक्शन की वाई से इनको काम नहीं मिल एकाम एडारक है ये दोस्तों जो इंडेस्री होती है आईये एंट्रेट्री में यहाँ पर डार्क लोगो काम नहीं दिया जाता ज्यादा है यह सच्चा यह इंडेस्टरी की इसका इक्षेप्ट करना बहुत जरूरी है तो फिर वो गायब हो गई फिर वापस आई है ना तो पाता है अब तो यूटुब भी शब वो कह तो डर्क कंप्लेक्षन और फैर कंप्लेक्षन का अभी इंड्डेस्ट्री में वो है यह होलिवीड तो नहीं है न funk Elle gonna आप by Blacks लौको यह चलता रहेगा दोस्तों यह चीज जो है Black और डार्क फेर्स कंप्लेक्शन और डार्क कंप्लेक्शन का यह चलता रहता है दुनिया का रूल है यहाँ पर दोस्तों सना कटारिया भाईया जी हाँ अब आते इस पर यह भाई साब बहुत सना मकबूल पर फिदा है अभी सना मकबूल को बहुत वो कर रहे हैं लाइन मार रहे ह ज्यादा भावनी दे रहे हो सना मक्बूल लेकिन कटारिया जो है मुझे ऐसा लग रहा है वो फिनाले तक जाने वाला है और मुझे ऐसा लग रहा है कि टॉप टू जो है टॉप टू नेजी और कटारिया ये दोनों ही होंगे मुझे ऐसा लग रहा है जिहां नेजी और कटार प्रफिर शोर है यह तो भी यह घोमने आये बोले वेकेशन में कितने दिन टिगेंगे पता नहीं इनका देखे लगता नहीं है जीतने आये यह तो आते ही बोल रहे थे मुझे काम नहीं मिल रहा है तो इसलिए मैं आगे आऊं यहाँ पर और भी बच्चे चले गए घोमने अम कि इसके व्लॉग मैंने देखे यह इस तरीके से बात नहीं कर रही है जैसे वो कर रही है अभी घर में दैया दैया बोलके इस तरीके का नहीं है ठीक है मिट्टी उट्टी लाना एक है घाव का मिट्टी लाना ठीक है यह है लेकिन कटारिया जो है वो खुल के खेल रहा है म मुझे अच्छा लग रहा है मुनावर जैसा यह वो लोग जो लिखते हैं ना शायर वगेरा सना सुल्तान को देखिए किस तरीके से वो गेम खेल लिए पकर्मी नहीं आ रही है वो है ना इतना बड़ा पावर मिला उसको देखिए क्योंकि सबको पता था विग बॉस को कि अगर उसको यह पावर देंगे ना सना सुल्तान को वह बहुती क्यूट टाइप है इनोसें टाइप है किसी को पता नहीं चल लेगा कि सना सुल्तान के पास ही एजेंट ही वही एजेंट और स्पाई है ना तो यही गेम में खेला गया है इदर अब नेरेस भाई है यह तो boxing coach बन चुके है दोस्तों देखते क्या होता है फिलाल तो अभी खानावाना खा रहे है यह लोग live feed में और किसका बचा है किसके बार मैं बोले अब चंदरी का हाँ यह जो है दोस्तों चंदरी का यह आगे तक जाने वाली है दोस्तों फिनाले तक म है इस बार दोस्तों मना रहे सी अच्छे अच्छे कंटेस्टन लाए यह लोग मानना परेगा और अभी दोस्तों फ़ल्हाल तो नीरज गोयात आये है अभी और पॉलमी दास देखते कितने टिकती है मुझे नहीं लगता हो जाद इन टिकने वाली है यह ना फिर भी देखत कितने दिन टिकेगी देखेंगे है ना चलिए उसके साथ मैं विदा लेता हूं मुझे